तो बच्चों अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं सिंपल लिपिड, ठीक है। सिंपल लिपिड को हम लोग न्यूट्रल लिपिड भी कहते हैं। मैंने अभी अभी कारण बताया है क्यों कहते हैं इसको न्यूट्रल लिपिड, क्योंकि इस पे नेट चार्ज क्या होता है, जीरो होता है, न्यूट्रल लिपिड। चलिए हम अभी लिपिड स्टार्ट करेंगे, सिंपल लिपिड, लेकिन उससे पहले मैं जिनसे पूछूंगा वो बताएंगे। अगर मैं आपसे ये पूछूं कि एक जनरली अमीनो एसिड को किस तरीके से लिख के रिप्रेजेंट करते हैं, तो क्या जवाब होगा आपका? प्रतीक तिवारी, आप अमीनो एसिड को कैसे लिखेंगे, कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? एक नॉर्मल अमीनो एसिड कोई भी रैंडमली। हम्म,
क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा।
अरे अमीनो एसिड का प्रेजेंटेशन बताइए, केमिकल प्रेजेंटेशन, उसको उसका केमिकल फार्मूला क्या होता है अमीनो एसिड का, कैसे उसको आप लिखते हो?
स्ट्रक्चर सर,
हाँ।
सर कार्बन और उस पे हाइड्रोजन ग्रुप रहेगा, एमाइन ग्रुप और कार्बोक्सिलिक ग्रुप और आर ग्रुप।
हम्म, बस यही तो पूछ रहा था। तो ये ऐसे जब भी मैं लिखता हूं तो इसका मतलब क्या होता है कि ये एक अमीनो एसिड है, ठीक है, जहां पे आर ग्रुप क्या है, वेरिएबल है। तो याद कीजिए इसको आपने क्या बोला था, इसको आपने बोला था अमीनो एसिड, अमीनो ग्रुप भी है और एसिडिक ग्रुप भी है, और एक वेरिएबल आर ग्रुप है। आज मैं आपको बोल रहा हूं कि जब आप फैट पढ़ने जा रहे हैं तो फैट पढ़ने के दौरान आप क्या करेंगे कि सिंपल लिपिड, जो सिंपल लिपिड है उसको आप कहते हैं fat and its derivative is called simple lipid. तो क्या होता है फैट, क्या है या लिपिड क्या है? तो सुनना ध्यान से, मैं कह रहा हूं कि आप इसको बोलोगे fatty acid, fatty acid, acid बोला मैंने, Fatty Acid या Glycerol या ग्लिसराइड, ग्लिसराइड या Glycerol, ये सब मिलके क्या बनाते हैं, सिंपल लिपिड। तीन बातें आ गई, Fatty Acid, Glycerol, ग्लिसराइड, ये सब मिलके क्या बनाते हैं, सिंपल लिपिड। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि Fatty Acid क्या होता है। नाम यहां क्या लिखा है, Fatty Acid, अमीनो ग्रुप तो नहीं होगा यार, क्योंकि एसिड नाम आया, क्योंकि अमीनो एसिड में अमीनो और एसिड दोनों वर्ड आते हैं तो दोनों था फंक्शनल ग्रुप। तो यहां तो वर्ड आया Fatty Acid. तो Fatty Acid सुनना बच्चों, इसमें इसको जब आप रिप्रेजेंट करते हो Fatty Acid को, तो इसको आप ऐसे रिप्रेजेंट करते हो R C O O H. C O O H is acidic functional group and R is variable group, R is variable group. अब आपके मन में आएगा वेरिएबल में क्या आर, कैसा आर है, कौन सा फंक्शनल ग्रुप are. तो सुना ध्यान से, बेसिकली are क्या है यहाँ पे, एक कार्बन से लेके 19 कार्बन का लंबा चेन है। क्या बोला मैंने, एक कार्बन से लेके 19 कार्बन का लंबा चेन हो सकता है। किसी में एक कार्बन, किसी में दो, किसी Fatty Acid में चार, किसी में सत्रह, किसी में सोलह, किसी में अठारह, किसी में बीस।
एक से उन्नीस कार्बन का लंबा चेन, चाहे वो एल्केन हो चाहे वो एल्कीन हो, जनरली एल्केन और एल्कीन ही होता है, क्योंकि कार्बन का सिंपल चेन, कार्बन हाइड्रोजन का चेन क्या कहलाता है, एल्केन, एल्कीन या एल्काइन। यहाँ पे एल्केन और एल्कीन एक कार्बन से लेकर उन्नीस कार्बन का एज अ आर ग्रुप होगा Fatty Acid में, ठीक है। अब Fatty Acid को थोड़ा हम और हाईलाइट करते हैं कि क्या है ये Fatty Acid. आइए, मैंने नाम क्या लिखा है, Fatty Acid. पहले ही बोल दिया मैंने कि इसको आप कैसे रिप्रेजेंट करते हो, R C double O O H. अब समझना ध्यान से, ये Fatty Acid दो प्रकार का होता है भाई मेरे। एक Fatty Acid होता है saturated fatty acid, saturated fatty acid, और एक Fatty Acid होता है unsaturated fatty acid, un unsaturated fatty acid. दो प्रकार का Fatty Acid. अब बात मन में यह आ रही है कि ये दो प्रकार का Fatty Acid किस बेसिस पर है? ये इस बेसिस पे कि ये आर कैसा है, ये इस बेसिस पे है कि आर कैसा है। अगर आर ऐसा, देखो आर तो ये सच बात है कि एल्केन या एल्कीन में से कुछ होगा। अगर आर ऐसा है जहां पर केवल और केवल एल्केन दिखे, मतलब डबल बॉन्ड ना हो, डबल बॉन्ड ना हो, मतलब यहां पे आर ग्रुप में डबल बॉन्ड नहीं हो, तो ऐसा Saturated Fatty Acid कहलाता है, ऐसा fatty acid saturated fatty acid कहलाता है। और अगर आर ग्रुप में, अगर आर ग्रुप में डबल बॉन्ड एक भी आ जाए, आर ग्रुप में कह रहे हैं यार, आर ग्रुप में अगर डबल बॉन्ड आ गया, एक भी आ गया, एक भी, तो वो Unsaturated Fatty Acid होगा। क्यों? आइए मैं आपको समझाता हूं। जब आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ते होंगे तो आप पढ़ते होंगे कि कार्बन की वैलेंसी क्या होती है, कितनी होती है प्रतीक, कितनी होती है?
Sir tetra four.
Tetra, चार वैलेंसी। अगर ये चारों Hydrogen, अगर ये चारों हाइड्रोजन से फिल हो जाए तो बताओ ये कार्बन सैचुरेटेड है या अनसैचुरेटेड है?
Yes sir.
सैचुरेटेड। अगर ये चारों हाइड्रोजन से फिल हो जाए या फिर किसी अदर एटम से फिल हो जाए, चलो बॉन्डिंग कर ले उसका सारा, मान लो आगे कार्बन है तो, तो भी इस कार्बन की वैलेंसी क्या होगी, पूरी फुल हो गई ना, तो कैसा है, सैचुरेटेड या Unsaturated? सैचुरेटेड।
Saturated.
मगर अब मैं कह रहा हूं कि यहाँ पे कोई एक ऐसा कार्बन बनाओ जिसकी मान लो कि ये एक एच एक एच से कनेक्टेड हो गया और ये अगले कार्बन के साथ डबल बॉन्ड के साथ अटैच है, तो बताना ऐसे कार्बन को आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में सैचुरेटेड कार्बन कहते हो या अनसैचुरेटेड कार्बन कहते हो?
Unsaturated sir.
पढ़ चुके होगे आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, बेसिक में ही पढ़े होगे। और अगर कोई भी ऐसा आर ग्रुप दिख जाए जहां पे आपको कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड दिख गया, मान लेना कि वो Unsaturated Fatty Acid है, क्योंकि एक भी दिखा तो अनसेचुरेशन आ गया है। तो मैं कह रहा हूं, मैं आपके सामने, चलो सुनो, मैं आपके सामने क्या कर रहा हूँ, Fatty Acid बना रहा हूँ, बनाओ। देखो Fatty Acid है तो सीओएच तो होना ही है। सीओएच का स्ट्रक्चर कैसा लिखते हो, सुनना ध्यान से, कार्बन ओ ओ एच। अब मैं कहता हूं कोई भी आर ग्रुप ले लो रे, चलो पांच कार्बन का ले लें, चलेगा? एक दो तीन चार पांच, फॉर एग्जाम्पल कोई भी पांच कार्बन का ले लो, सबका वैलेंसी भर दो, तो हाइड्रोजन से भर दें, लो भर दिया, चलेगा। सबकी वैलेंसी मैंने क्या कर दी, फुल फुलफिल कर दी। मुझे बताओ यहाँ पे ये पूरा क्या है, आर ग्रुप। क्या इस आर ग्रुप में एक भी कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है? आर ग्रुप में कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है? नहीं है। अब मैं एक आप, आपके सामने एक एग्जांपल लिख रहा हूँ, एक Fatty Acid, ठीक है। कार्बोक्सिलिक लूप तो होना ही होना है, ठीक है साहब। चलो मैं इसका भी ले लेता हूँ, चार कार्बन का, एक दो तीन चार, ठीक है। मैं कहता हूँ यहाँ पे तो हाइड्रोजन है, यहाँ पे तो हाइड्रोजन है, मैं कहता हूँ यहाँ पे भी हाइड्रोजन है, चलो। फिर मैं कहता हूँ कि यहाँ पे एक डबल बॉन्ड है, ठीक है। और मैं कहता हूँ कि इसका एक और एच भरो, इसका एक और एच भरो, फिर मैं कहता हूँ कि इसमें से सारे हाइड्रोजन अटैच हैं। अब मुझे बताओ यहाँ पे आर ग्रुप क्या है, ये है। मुझे बताओ ज्योति कुमारी 159, इस आर ग्रुप में क्या कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है?
यस सर।
कितना?
एक।
एक है,
नहीं, एक। हाँ एक।
एक ही तो है, बॉन्ड तो एक ही है, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड। इसका मतलब ये Fatty Acid Unsaturated होगा। और अगर एक कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है तो इसको आप बोलोगे मूफा, मोनो अनसेचुरेटेड, यानी कि एक जगह अनसेचुरेशन आया। हेलो, एक जगह अनसेचुरेशन आया, mono unsaturated fatty acid, MUFA. For example कि मैं एक और डबल बॉन्ड घुसेड़ दूं, घुसेड़ दूं क्या? लो यहाँ घुसेड़ दे रहा हूं, घुसेड़ सकता हूं, घुसेड़ दिया। अब बताओ यहाँ पे कितने डबल बॉन्ड हो गए? कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड कितने हैं प्रतीक?
दो है सर।
दो। इसको बोलोगे पूफा, मूफा और पूफा। चाहे वो मूफा चाहे वो PUFA, mono unsaturated fatty acid, poly unsaturated fatty acid, दोनों Unsaturated Fatty Acid है, क्योंकि कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड आया, अनसेचुरेशन आ गया। अब आप एक बात बताना, आपको क्या लगता है कहां पर मॉलिक्यूल्स का पैकिंग बेटर होगा? पैकिंग, पैकिंग की हम बात कर रहे हैं, पैकिंग, पैकिंग कहां बेटर होगा, अनसेचुरेटेड में या सेचुरेटेड? अगर थोड़ा बहुत भी आप केमिस्ट्री पढ़े हो तो आप बता सकते हैं। प्रतीक,
सर सेचुरेटेड का
इसमें पैकिंग बेटर और इसमें पैकिंग पुअर, कारण बता सकते हो?
इजी होगा।
सुनना ध्यान से, सुनो सुनो सुनो, यहाँ पे जितने भी मॉलिक्यूल हैं, यहां से लेके यहां तक जितने भी मॉलिक्यूल हैं सब एक ही जैसा ज्योमेट्री रखते हैं, राइट। जैसा भी सिमेट्री रखते हैं एक ही जैसा ज्योमेट्री है। तो यहाँ पे जो अरेंजमेंट होगा ना पूरे आर ग्रुप का, वो लीनियर होगा। कैसा होगा? लीनियर होगा, ऐसा एकदम एक जैसा R group, hello, linear arrangement. But यहां पे मान लो यहां से यहां आर ग्रुप कैसा आया, लीनियर। अब यहाँ पे ज्योमेट्री चेंज हो गया, हाइब्रिडेशन चेंज हो गया, तो ज्योमेट्री चेंज हुआ तो यहाँ पे क्या होगा, मॉलिक्यूल एक अलग ही प्लेन में आ जाएगा ना। मान लो कि वो इस प्लेन को फॉलो कर लिया, इस प्लेन को, ठीक है सर, यहां से यहां तक बेटा फिर से आया, मान लो कि डबल बॉन्ड नहीं है तो सिंगल बॉन्ड आ गया मान लो फॉर एग्जाम्पल, तो फिर से वो ऐसे आ गया। तो मुझे बताओ यहाँ पे डबल बॉन्ड की वजह से ये बेंडिंग नेचर आया ना, बोलो ये बेंडिंग नेचर आया कि नहीं आया? इसको बोलते हैं किंक। क्या बोलते हैं इसको? किंक। और सुनो ध्यान से, ये जो बेंडिंग नेचर आया ना, अगर मान लो कि दूसरा अमीनो एसिड है, दू, दू, दूसरा Fatty Acid है, वो उसका पैकिंग एफिशिएंसी ऐसे जा रहा था, मान लो कि यहाँ पे उसका डबल बॉन्ड आ गया तो यहाँ पे बेंडिंग आ गया, ऐसे हो गया और वो आगे से चल गया। मुझे बताओ यहाँ पे सारे के सारे आर ग्रुप हर अमीनो ऐसा हर Fatty Acid का बेटरली पैक हो रहा है, और यहाँ पे क्या हो रहा है, बेटरली पैक नहीं हो रहा है। बताओ कहाँ पे आपको पुअर पैकिंग दिख रहा है और कहाँ पे आपको बेटर पैकिंग दिख रहा है? तो बेटर पैकिंग आपको दिख रहा है सैचुरेटेड में, क्योंकि यहाँ पे ज्योमेट्री एक जैसी आर ग्रुप की, और यहाँ पे आपको पुअर पैकिंग दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे ज्योमेट्री एक जैसी नहीं है। और क्यों नहीं है? जहां जहां डबल बॉन्ड आया वहां वहां बैंड देखने को मिला, मुराव देखने को मिला, वहां पे आपको किंक देखने को मिला। अब मुझे बताओ अगर ऐसा है तो इन दोनों के अंदर अगर हम एक नॉर्मल टेम्परेचर पे दोनों को रखें तो नॉर्मल टेम्परेचर पे कौन सॉलिड और कौन लिक्विड? दिमाग लगाओ प्रतीक, कौन सॉलिड कौन लिक्विड? जिसका बेटर पैकिंग है वो सॉलिड होता है कि लिक्विड होता है? सॉलिड।
सॉलिड होता है।
और जिसका बेटर पैकिंग नहीं है, पुअर पैकिंग है, उसको आप सेम टेम्परेचर पर रखे हो तो वो कैसा रहेगा? लिक्विड। वो कैसा रहेगा? लिक्विड। अब समझ में आया? ये सॉलिड पैकिंग, ये सॉलिड रहेगा नॉर्मल टेम्परेचर पे। और ये अब मुझे बता, अगर ठंडी आ जाए, कितना भी ठंडी आ जाए, ये तो ऑलरेडी पहले से सॉलिड था, और कितना भी ठंडी आ जाए ये लिक्विड ही रहेगा। कारण, अरे भाई पैकिंग एफिशिएंसी उसकी वैसी नहीं है। और ये तो भाई साहब अगर बहुत भी गर्मी पड़े तो थोड़ा सा सॉलिड नेचर रखेगा, और ठंडी में तो पूरा ही जम जाएगा। अब सुनना मेरी बात, अगर ऐसा है तो बताओ स्ट्रक्चर किसका ज्यादा स्टेबल है? स्ट्रक्चर किसका ज्यादा स्टेबल है?
सर सैचुरेटेड का।
स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल इसका है। स्ट्रक्चर किसका अनस्टेबल है?
इसका अनस्टेबल। और सुनना, अगर इसका स्ट्रक्चर स्टेबल है तो ये रिएक्टिव ज्यादा या कम
सर ज्यादा रिएक्टिव होगा।
है? जिसका स्ट्रक्चर स्टेबल होता है वो रिएक्टिव कम होता है, और जिसका स्ट्रक्चर अनस्टेबल होता है वो रिएक्टिव ज्यादा होता है।
नहीं नहीं सर, कम रिएक्टिव कम रिएक्टिव होगा।
और अब सुनो, यही कारण है कि हम लोगों को Unsaturated Fatty Acid खाना चाहिए खाने में। कारण क्या है कि उसकी रिएक्टिविटी ज्यादा है, वो हमारे मेटाबॉलिज्म में रिएक्टिव होता है और वो जाकर रिएक्शन में भाग ले लेता है और वो डाइजेस्ट हो जाता है, एक जगह जमा नहीं होता क्योंकि उसका स्ट्रक्चर स्टेबल नहीं, टूटना ही टूटना है उसको। और Saturated Fatty Acid क्योंकि वो स्ट्रक्चरली ज्यादा स्टेबल है, रिएक्टिव कम है, तो जब हम उसको खाते हैं तो वो जाके हमारे बॉडी में जमा होता है, डिपोजिट होने लगता है, खास करके लीवर में। और फिर वहां लीवर में ये Saturated Fatty Acid कोलेस्ट्रॉल में कन्वर्ट होता है, और फिर ये कोलेस्ट्रॉल हमारे ब्लड वेसल्स के इनर वॉल पे जा जाके जमा होने लगता है, और तब हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम आने लगता है, जिसको हम कहते हैं कार्डियोवैस्कुलर डिजीज। सबसे पहले बीपी बढ़ता है, फिर हार्ट अटैक के चांसेस आते हैं, and many more problem, atherosclerosis आने लगता है, many more problem, heart related problem that are known as cardiovascular disease. और मैं आपको एक बात बता देता हूँ, ये जितने भी Saturated Fatty Acid हैं, ये Saturated Fatty Acid हमारी बॉडी में बनते हैं बच्चों। अगर ऐसा है कि हमारे बॉडी मतलब एनिमल की बॉडी, हमारे बॉडी का मतलब क्या, एनिमल की बॉडी में बनते हैं, अगर ऐसा है, ये क्या हो रहा है भाई, ये ऐसा क्यों दिख रहा है? हाँ, अगर ऐसा है कि हमारे बॉडी में बनते हैं तो बताओ क्या इसको हमको बाहर से खाने की जरूरत है? नहीं। तो ये ये इसेंशियल होगा या नॉन इसेंशियल होगा ज्योति? ये इसेंशियल Fatty Acid होगा या नॉन इसेंशियल? ज्योति 159
इसेंशियल।
इसेंशियल। अरे भैया हमारे बॉडी में खुद बनता, काहे खाएंगे बाहर से हम? ये नॉन इसेंशियल Fatty Acid है, नॉन इसेंशियल Fatty Acid, क्योंकि ये एनिमल के बॉडी में बनता है, ये मोस्टली एनिमल प्रोडक्ट है। और Unsaturated Fatty Acid ये मोस्टली प्लांट प्रोडक्ट है। और अगर ये प्लांट प्रोडक्ट है तो बताओ प्रतीक, इसको हमको खाना पड़ेगा कि नहीं खाना पड़ेगा खाने के साथ? तो ये इसेंशियल है या नॉन इसेंशियल है?
खाना पड़ेगा सर। एसेंशियल है।
ये इसेंशियल Fatty Acid है। और सुनना, यही जो आप खाते हो ना, इसी को हमारा सेल्स, एनिमल का सेल्स कन्वर्ट कर देता है नॉन इसेंशियल में। हमारे बॉडी में कुछ ऐसे एंजाइम होते हैं जो इसेंशियल Fatty Acid को नॉन इसेंशियल Fatty Acid में कन्वर्ट कर देते हैं। और आपको मैं एग्जांपल बताता हूँ, जैसे मैंने क्या बोला, एनिमल की बॉडी में बनता है, जैसे घी, डालडा, मक्खन जो भी है वो सब आएगा सैचुरेटेड में, क्योंकि कहां से मिला है? गाय से, भैंस से, या कोई भी जो मिल्क देने वाले एनिमल्स हैं उनसे मिला है, ठीक है। अगर ये हम ना भी खाएं तो ये हमारे बॉडी में बनता है। कैसे बनता है? क्योंकि हम जो खाते हैं मस्टर्ड ऑयल, एग्जाम्पल इधर आ जाएगा मस्टर्ड ऑयल, हम जो खाते हैं मस्टर्ड ऑयल, ये मस्टर्ड ऑयल हमारे बॉडी में जाने के बाद कुछ अमाउंट में, ये अनसैचुरेटेड है, हमारे बॉडी में ये कुछ amount of mustard oil saturated fatty acid में कन्वर्ट होता है, क्योंकि इसको कन्वर्जन कन्वर्ट करने वाले हमारे बॉडी में कुछ एंजाइम पाए जाते हैं। तो एक गरीब घी डालडा नहीं खाता, लेकिन मस्टर्ड ऑयल वो भी खाता है, क्योंकि ये जरूरी है, खाना ही पड़ेगा। अब एक एग्जांपल यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट करता है, that is the coconut oil. Coconut oil, क्योंकि आप जानते हो कि कोकोनट ऑयल प्लांट प्रोडक्ट है, लेकिन पता है बहुत सारे किताबों में कोकोनट ऑयल को सैचुरेटेड Fatty Acid में लिखा मिलेगा और बहुत सारे को अनसेचुरेटेड में लिखा मिलेगा। अगर आप नीट टेबल के मोस्टली किताबों में देखोगे तो आपको कोकोनट ऑयल इधर देखने को मिलेगा, कोकोनट ऑयल। तो आप बोलोगे सर इसका मतलब कोकोनट ऑयल खाने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो Saturated Fatty Acid है। हाँ सैचुरेटेड है तो अनसेचुरेटेड से जो है वो कन्वर्ट हो जाता होगा सैचुरेटेड में कुछ प्रोडक्ट ऐसे जो कोकोनट ऑयल की तरह एक्ट करते होंगे, सही बात है। बट मैं आपको बताऊं बच्चों, कोकोनट ऑयल नॉर्मल टेम्परेचर पर लिक्विड होता है, नॉर्मल टेम्परेचर पर वो लिक्विड है, पर जब ठंडा आएगा वो भी जमता है। और क्यों? ठंडा आने पे वो भी जमता है। लेकिन नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे वो अगर लिक्विड है तो उसको किसमें रखना चाहिए, सैचुरेटेड में या अनसेचुरेटेड में? उसको भी अनसेचुरेटेड में ही रखना चाहिए। लेकिन कई सारी किताबें ठंडी के दिनों में ऑब्जर्व करके कोकोनट ऑयल को इधर डाल के रखा हुआ है। अब आपको मैंने फैक्ट बता दिया है, आप एज पर ऑप्शन देख लेना क्या है। मैंने आपको फैक्ट बता दिया है। रूम टेम्परेचर पर अगर आप देखोगे, नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर, तो कोकोनट किधर की तरफ आना चाहिए? कोकोनट आना चाहिए Unsaturated Fatty Acid में, क्योंकि वो भी लिक्विड है। मगर अगर आप विंटर में ऑब्जर्व करने लग गए तो कोकोनट किधर आ जाएगा? इधर। अच्छा, नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे सुनना, मैं क्या कह रहा हूँ, पूरा गर्मी नहीं कह रहा हूं मैं। नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे घी आपको जमा मिलेगा, डालडा आपको जमा मिलेगा नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे, ठीक है। और, और कितनी भी ठंडी आ जाए मस्टर्ड ऑयल लिक्विड ही रहता है, यानी कि मस्टर्ड ऑयल के केस में कोई एक्सेप्शन नहीं आने वाला है, कोई कंफ्यूजन नहीं आने वाला है, कारण वो ठंडी में भी लिक्विड ही बना रहा है। बात ठीक है। तो अब आपको ये बात समझ में आ गई कि कुछ हमारे पास Saturated Fatty Acid है और कुछ Unsaturated Fatty Acid है, लेकिन चाहे वो सैचुरेटेड चाहे वो अनसेचुरेटेड, आर ग्रुप में कार्बन के नंबर एक से उन्नीस तक पाई गई।
और आपके एनसीईआरटी में और आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में कुछ Unsaturated Fatty Acid के कार्बन के नाम पूछे जाते हैं, कार्बन के नंबर पूछे जाते हैं, और कुछ इसके, जैसे इसमें एक है ओलिक एसिड, एक है लिनोइक एसिड, एक लिनोलेइक एसिड, एरेक्डिनोइक एसिड। एरेक्डिनोइक एसिड में 20 कार्बन होता है, इंक्लूडिंग कार्बोक्सिलिक ग्रुप, सीओएच को इंक्लूड करते हुए। ऐसे इधर भी बहुत सारे हैं, स्टीयरिक एसिड 18 कार्बन वाला, पामिटिक एसिड 16 कार्बन वाला, कार्बोक्सिलिक को इंक्लूड करके मैं बता रहा हूँ काउंटिंग। जैसे मान लो मैंने लिखा पामिटिक एसिड, मैं लिख रहा हूँ कि इसमें टोटल 16 कार्बन है, तो 16 में इसको मैं काउंट करके बता रहा हूँ, यानी कि आर ग्रुप में 15 ही है। मैं कह रहा हूँ स्टीयरिक एसिड, स्टीयरिक एसिड भी कहते हैं उसको, 18 कार्बन है, इसको इंक्लूड करके बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल्स आपको पॉपुलर एग्जाम्पल तो ध्यान में रखने भाई, वो रखने होंगे आप। यानी कि अब आप समझ चुके हैं कि Saturated Fatty Acid क्या होता है और Unsaturated Fatty Acid क्या होता है। Saturated Fatty Acid वो फैटी एसिड होता है जहां पे आर ग्रुप में एक भी आर ग्रुप में कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड ना हो। लेकिन अगर मैं आपसे ये पूछूं क्या Saturated Fatty Acid में डबल बॉन्ड है, प्रतीक आंसर क्या होगा?
नो सर, नहीं है।
है। और वो डबल बॉन्ड,
है सर, और कार्बन, कार्बन से ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, double bond.
हाँ, लेकिन Carbon carbon double bond नहीं है, carbon carbon Double bond नहीं है।
Yes sir.
और ये एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। मैं कह रहा हूं कि आप यहाँ पे सैचुरेशन किसका देख रहे हो? कार्बन कार्बन का। अगर कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड नहीं है तो unsaturated, sorry Saturated Fatty Acid, और अगर कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है, एक भी है, एक है तो मूफा, मोनो अनसैचुरेटेड, और एक से अधिक है तो पूफा। जैसे कि मैं आपको बताऊं, ये ऑयलिक एसिड होता है ना, ये मूफा है, और ये लिनोइक, लिनोलेइक या एरेक्डोनिक, ये सब पूफा है। एरेक्डोनिक एसिड में टोटल 20 कार्बन होता है और इसमें 4 डबल बॉन्ड होता है। कितने? 4। इसमें एक डबल बॉन्ड होता है, इसमें 2 होता है, इसमें 3 होता है। ये सारे एग्जाम्पल आपको नोट्स में दिए हैं, आपको याद रखना, कंसेप्ट मैंने आपको समझा दिया है। ये है सैचुरेटेड और Unsaturated Fatty Acid. क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कौन सा फैटी एसिड हमारे फूड कंपोनेंट में जाने के बाद हमारे लिए हार्मफुल हो सकता है? आंसर, आंसर हार्मफुल हो सकता है Saturated.
Saturated sir.
कारण क्योंकि वो स्ट्रक्चरली स्टेबल ज्यादा है और रिएक्टिव कम है, तो मेटाबॉलिज्म में भाग कम लेता है, मेटाबॉलिज्म में भाग कम लेता है तो स्टोर ज्यादा होता है, स्टोर जाकर लीवर में होता है जब, तो ये कोलेस्टेरॉल में कन्वर्ट होता है, जब कोलेस्ट्रॉल में कन्वर्ट होता है तो ये हमारे ब्लड वेसल्स में जाकर जमा होता है और कार्डियोवैस्कुलर डिजीज करा देता है। लेकिन Unsaturated Fatty Acid हमारे बॉडी में आने के बाद मेटाबॉलिज्म हिस्सा ले लेता है, स्टोर नहीं होता। स्टोर नहीं होता है तो लीवर में नहीं पहुंचता, लीवर में नहीं पहुंचता है तो कोलेस्टेरॉल नहीं बनता है, क्योंकि वो सारा का सारा मेटाबॉलिज्म हिस्सा ले लिया। अगर वो कोलेस्ट्रॉल में कन्वर्ट नहीं हुआ तो बचा ही नहीं, तो बचा ही नहीं तो क्या जमा होगा भाई ब्लड वेसल्स में अंदर में दीवार पे, तो वो कोई प्रॉब्लम क्रिएट करने वाला नहीं। इसलिए मस्टर्ड ऑयल खाओ, मस्ती मजे में खाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। परहेज रखना है तो घी खाने में परहेज रखो, परहेज रखना है तो डालडा खाने में, डालडा तो खाओ ही मत, सबसे ज्यादा हार्मफुल है वो।
और घी भी लिमिट में खाओ। हाँ अगर आपको चाहिए कि थोड़ा मोटा वोटा होना है तो आप ऑयल खाने से वो मस्टर्ड ऑयल खाने से आप मोटा नहीं हो, मोटा होना है तो आप घी खाओ। और जब एक लिमिट में मोटा हो जाओ, ठीक है, क्योंकि स्टोर होता है ना जी हमारे बॉडी में, तो उससे आप मोटा हो जाओगे, ठीक है, उसके बाद खाना छोड़ दो, क्योंकि ज्यादा मोटा होगा तो फिर ब्लड प्रेशर वगैरह प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, ठीक है। तो ये कंसेप्ट था भाई Fatty Acid का। तो याद करो मैंने अभी आपको समझाया कि सिंपल लिपिड में एक होता है Fatty Acid. Fatty Acid के बारे में पूरा कहानी सुना चुका हूं। अब मैं आपको सिखाऊंगा Glycerol और ग्लिसराइड। पता है Glycerol क्या है? ये Glycerol बेसिकली अल्कोहल है। क्या है? अल्कोहल। अच्छा, अल्कोहल के फंक्शनल ग्रुप को आप क्या बोलते हो? क्या आप हाइड्रोक्सिल ग्रुप कहते हो? हाइड्रोक्सिल कहते हो। और Glycerol basically tri hydroxyl group क्या है?
Yes sir.
Tri hydroxyl alcohol. और एक ऐसा होता है, ये देखो ऐसा होता है भाई, लिख लो C H two C H C H two, लगा दो इधर ओ एच, लगा दो इधर ओ एच, लगा दो इधर ओ एच। क्या ये ट्राई हाइड्रोक्सी अल्कोहल बन गया? क्या ये try Hydroxy alcohol बन गया?
Yes sir.
ठीक है, अब समझ, ये तो क्या हुआ Glycerol, यही है Glycerol जो मैंने अभी लिखा है।
Yes sir.
अगर इससे आपको ग्लिसराइड बनाना है तो Glycerol में जोड़ो क्या? Fatty acid. Glycerol में जोड़ो क्या? Fatty acid. क्या Fatty Acid का कौन सा पार्ट रिएक्ट करेगा? तो Fatty Acid का रिएक्ट करेगा कार्बोक्सिलिक ग्रुप। क्या रिएक्ट करेगा? Carboxylic group. तो एक काम करते हैं, Fatty Acid लिखने के लिए भी आपने क्या बोला था? R C double O O H. क्या बोला था? R C double O O H. और आपको मैं पहले बता चुका हूं, यहां पे भी जो रिएक्शन होने वाला है वो होगा डिहाइड्रेशन। क्या होगा? Dehydration reaction. और यहां जो बॉन्ड बनेगा वो बनेगा एस्टर बॉन्ड। कौन सा बॉन्ड बनेगा? Ester bond. और सुना ध्यान से, तो इस दौरान चलिए मैं एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप को लाता हूं सामने, उसका ये रहा सी ओ एच और ये ओ, ठीक है, और ये आर, ठीक है। अब मैं कह रहा हूं ऐसा पानी निकालो। प्रतीक बताओ क्या करेंगे, इन दोनों के बीच में रिएक्शन कराना है।
Sir carbo sir कार्बोक्सिलिक में कार्बोक्सिलिक में से एच रिमूव हो जाएगा
हाँ बताइए। अच्छा
और इसमें से ओ एच एच के साथ रिएक्ट करके एच टू ओ बना देगा।
हटा दें इसको यहां से,
यस सर.
हटा दिया। अब बताओ ये जो बॉन्ड बना किसके बीच में बना? क्या ये ऐसा बॉन्ड है?
Sir C H two
क्या ये ऐसा बॉन्ड है? कार्बन ओ कार्बन, ऐसा बॉन्ड है? क्या आप दसवीं क्लास में भी नहीं पढ़े थे कि इसको एस्टर बॉन्ड कहते हैं?
yes sir.
यस और नो?
नहीं, टेंथ में नहीं बताया गया था सर।
हाँ अब समझ लो इसको एस्टर बॉन्ड। कैसा बॉन्ड है ये? एस्टर बॉन्ड है। और अगर ऐसा है तो सुनना ध्यान से, एक एस्टर बॉन्ड बना है, अभी एक एस्टर बॉन्ड बना है, और इस कंपाउंड को अभी आप बोलोगे मोनोग्लिसराइड। ओवरऑल क्या बोलोगे? Monoglycerides. क्या बोलोगे? मोनोग्लिसराइड। ठीक, मैं कहता हूं एक और Fatty Acid ले और एक ले आए, ले आए, ये लो O H carbon double bond O R, मान लो ये आर वन था, ये आर टू है, रिएक्शन करा दे, करा दो ना, ओ एच हटाओ और इधर से एच हटाओ, हटा दिया, इन दोनों के बीच में क्या कर दो, एस्टर बॉन्ड बना दो। बताओ कितने एस्टर बॉन्ड बन चुके हैं अब?
दो एस्टर बॉन्ड सर।
अभी क्या बन जाएगा? Diglycerides. समझ रहे हैं कैसे बनता है ग्लिसराइड?
Diglyceride. Yes sir.
चलो एक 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 और जोड़ दो, ट्राइग्लिसराइड बनाओ तो O H C O R three बनाओ जी, पानी निकालो,
O H और एच।
चलो निकाल दिया, क्या बन गया? एस्टर बॉन्ड। कितने एस्टर बॉन्ड बन गए?
तीन सर।
तीन।
ट्राइग्लिसराइड।
ट्राइग्लिसराइड।
तो क्वेश्चन आता है मोनोग्लिसराइड में कितने एस्टर बॉन्ड? एक।
एक।
Diglycerides में कितने एस्टर बॉन्ड? दो। ट्राइग्लिसराइड में कितने एस्टर बॉन्ड? तीन। लेकिन एक बात बताओ, चाहे वो मोनोग्लिसराइड, चाहे वो Diglycerides, चाहे वो ट्राइग्लिसराइड, तीनों में रिएक्टिंग पार्ट कौन है? Glycerol है कि नहीं है? यस और नो?
Yes sir.
क्वेश्चन सुना ध्यान से, क्वेश्चन आ रहा है आपके सामने। In monoglyceride how many number, how many ester bond are present and how many hydroxyl group are present? Monoglyceride में ज्योति बताएगी एस्टर बॉन्ड कितना
तीन।
है? ऐसा करते हो क्या?
नहीं नहीं, एक।
अच्छा, और हाइड्रोक्सिल ग्रुप कितना?
तीन।
अरे तुक्का मारते हो तुम लोग, पढ़ते लिखते हो, बंद करो। प्रतीक
Sir ester bond एक और हाइड्रोक्सिल ग्रुप भी एक।
दो, और Diglycerides में?
Diglycerides में सर एस्टर, एस्टर बॉन्ड दो
हम्म
और हाइड्रोक्सिल ग्रुप आ, सर दो होगा ना हाइड्रोक्सिल ग्रुप।
है दो।
हाँ, दो
अगर आप दो दो एस्टर बॉन्ड बना दिए तो आप Glycerol का तो दो एच ग्रुप पर रिएक्शन करा दिए
चार हो जाएगा सर, चार हो जाएगा।
हैं, कुछ भी बोल रहे हो मतलब। अब आपको जो है ना यहाँ पे तीनों बना के दिखाना पड़ेगा। ठीक, आ जाओ, चलो बनाते हैं। ये आपके सामने ट्राइग्लिसराइड बना हुआ है, इधर मोनोग्लिसराइड एक बना लेते हैं और एक Diglycerides बना लेते हैं।
ठीक है, मोनोग्लिसराइड बनाओ तो एक Fatty Acid लाए यहाँ पे, एक Fatty Acid लाना है बस, एक। चलो ले आया मैं, एक ले आया, हटाओ इसको। अब बताओ मोनोग्लिसराइड में एक एस्टर बॉन्ड ज्योति और दो हाइड्रोक्सिल ग्रुप अभी भी बचा हुआ है कि नहीं है?
Yes yes sir.
तो ये हो गया मोनोग्लिसराइड। चलो Diglycerides बनाओ तो इसी में बना दें, एक Fatty Acid और लाओ, एक Fatty Acid और लाओ, are to है, चलो हटाओ इसको जी, इसको हटाओ। चलो बताओ, अब बताओ प्रतीक, यहाँ पे कितने हाइड्रोक्सिल ग्रुप बचे हैं? चार है?
एक सर, एक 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 बचा है सर।
एस्टर बॉन्ड, एस्टर बॉन्ड, हाँ चलो अब ज्योति बताएगी, वो वाली ज्योति भाग गई या कैमरा ऑफ है?
एक्स्ट्रा बॉन्ड दो है, दो।
भाग गई, कोई बात। हाँ अब बताओ यहाँ पे Triglycerides, Triglycerides में नंबर ऑफ एस्टर बॉन्ड कितना है? ज्योति, ज्योति को बताना।
तीन है सर।
सर तीन।
और हाइड्रोक्सिल ग्रुप
एक भी नहीं है।
जीरो, क्योंकि सारे के सारे रिएक्ट कर गए।
जीरो।
और यही क्वेश्चन आता है एग्जाम। तो ये तो मैंने आपको क्या सिखाया, सिंपल लिपिड, Fatty Acid भी सिखा दिया, दो प्रकार के होते हैं। Glycerol क्या होता है, सिंपली ट्राइहाइड्रोक्सी प्रोपेन, ऐसे बोलो ट्राइहाइड्रोक्सी प्रोपेन, तीन कार्बन को क्या बोलते हो, प्रोपेन बोलते हो ना। ट्राइहाइड्रोक्सी प्रोपेन is Glycerol, और वो जब Fatty Acid के साथ रिएक्ट करता है तब बनता है क्या, ग्लिसराइड। और ये सब सिंपल लिपिड के पार्ट। यहाँ जाके अच्छा बताओ, यहाँ पे कहीं पे भी कोई नेट चार्ज आया नहीं ना, तो Neutral lipid.
No sir.
These are all about neutral lipid, that means simple. और यही बेस है, ये बेस है कंजुगेटेड लिपिड में, ये सारी बातें आपको काम आएगी, ठीक है। तो आइए आपको मैं एक बार नोट्स का सफर करा दूं। आप देखो नोट्स में सारी बातें लिखी।
सर वो पिछले वाला स्लाइड का स्क्रीनशॉट लेना है, थोड़ा सा कीजिएगा।
एक मिनट, एक मिनट, जो भी स्क्रीनशॉट लेना है जल्दी लीजिए इसका,
और सर पिछले वाले स्लाइड का सैचुरेटेड अनसैचुरेटेड
हम्म लीजिए।
हो गया सर।
अरे सारी बातें नोट्स में लिखी मिलेगी, आप आइए तो सही नोट्स में। चलिए देखिए यहाँ पे ये सब बातें मैंने बता दिया। आइए सिंपल लिपिड, ये तो मैंने Fatty Acid के बारे में बताया, और यहाँ से होता है स्टार्ट सिंपल लिपिड, हो गया। देखिए आर ग्रुप के बारे में मैंने बताया कि एक से लेकर उन्नीस कार्बन तक का हो सकता है, और आर ग्रुप के बेसिस पे Fatty Acid यानी कि सिंपल लिपिड दो प्रकार का, सैचुरेटेड अनसेचुरेटेड, सारी बातें लिखी है। इसका स्ट्रक्चर ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता है, इसका स्ट्रक्चर कम कॉम्प्लेक्स होता है, इसलिए रिजिड होता है, सॉफ्ट होता है। एग्जाम्पल आपके सामने, एग्जाम्पल आपको एक्सक्लूसिवली याद रखने, एटलीस्ट वो जो नोट्स में दे रखे हैं। जैसे एक इधर है लॉरिक एसिड, मायरिस्टिक एसिड, ज्यादा इंपॉर्टेंट ये दोनों है, पामिटिक और स्टेरिक एसिड। इसमें सोलह कार्बन, इसमें अट्ठारह carbon, including carboxylic carbon, okay. इसके बाद आ जाइए इधर अनसेचुरेटेड में आपको कुछ याद रखना है, जैसे ऑलिक एसिड, लिनोलिक एसिड और लिनोलेनिक एसिड, एराकिडोनिक एसिड जरूर याद रखना, चार डबल बॉन्ड और बीस कार्बन, ठीक है। ये ट्रिक मैंने बता दिया है, उला उला उला, वो यहाँ पे मुफा है, बाकी सब पूफा है, सब बता चुका हूँ, ठीक है। और आपको पता होगा कि ये सब ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल घटाता है। कारण क्या है? अरे भैया अगर ये पूफा है तो जाहिर सी बात है इसको आप खाते रहो तो बॉडी में कोलेस्ट्रॉल बनने वाला है नहीं, यही खाते रहो। और इसे डॉक्टर सजेस्ट करते हैं ऑलिव ऑयल खाइए। पता है क्यों? क्योंकि ऑलिव ऑयल, इसके बारे में मैंने यहाँ पे लिखा दिया है, देख लो कहीं पे लिखा मिलेगा, ये रहा। ऑलिव ऑयल एक प्रकार का पूफा है, और अगर ऑलिव ऑयल एक प्रकार का पूफा है, ये खाते रहिए, आपके बॉडी में कभी कोलेस्ट्रॉल जमा नहीं होगा। अगर जमा हो गया है तो कुछ दिन के लिए आप ऑलिव ऑयल पे डिपेंड हो जाइए, सारे कोलेस्ट्रॉल टूट जाएंगे खत्म, फिर उसके बाद नॉर्मली खाने लगे, ठीक है। तो ये बातें होती है, ठीक है। और उसके बाद मैंने सैचुरेटेड और Unsaturated Fatty Acid के बारे में जो भी अंतर मैं बता सकता था बता चुका हूँ। कुछ स्पेशल पॉइंट्स हैं वो यहाँ पे हैं, आप रीड करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। जैसे आपने एक Saturated Fatty Acid का नाम सुना होगा जिसका नाम है ओमेगा थ्री। ओमेगा थ्री एक Saturated Fatty Acid है, बट ये केवल और केवल नट और फिश में होता है। तो आपको अलग से एक्सेप्शन ध्यान रखना है कि सैचुरेटेड होते हुए ये नट में है, नट जो कि प्लांट प्रोडक्ट है, नट में और फिश दोनों में। तो ये अगर आपको ह्यूमन के लिए मैं बात करूं तो आपको खाना पड़ेगा, मछली को खाना पड़ेगा, और ये बड़ा यूजफुल होता है, ये पर्टिकुलर Fatty Acid यूजफुल होता है, ठीक है। कई बार मैं गलती से अमीनो एसिड बोल दूं तो अमीनो एसिड ना समझना, ठीक है, क्योंकि दोनों एसिड ये टंग स्लिप हो जाता है, ठीक है। हाँ, ये हार्ट अटैक को घटाने के लिए बहुत अच्छा यूजफुल मेडिसिन के तौर पे यूज करते हैं ओमेगा थ्री, नाम सुना होगा आपने। अच्छा, एक पूफा डेरिवेटिव है, मतलब पॉली Unsaturated Fatty Acid से मॉडिफाइड एक पर्टिकुलर केमिकल्स है जिसका नाम है प्रोस्टाग्लैंडिन्स, जो ब्लड क्लॉटिंग में भी काम आता है, मसल कॉन्ट्रैक्शन में भी काम आता है, यूट्रस कॉन्ट्रैक्शन में भी काम आता है, और acid release inside the stomach में भी अपना रोल प्ले करता है। आपको डायरेक्टली लर्न करना है कि एक स्पेशली ट्वेंटी कार्बन का पूफा डेरिवेटिव, यानी कि ट्वेंटी कार्बन आप समझ चुके हैं कौन हो सकता है, एराकिडोनिक एसिड हो सकता है पूफा, उसका डेरिवेटिव है, मतलब उससे मॉडिफाइड केमिकल्स है जिसका नाम है प्रोस्टाग्लैंडिन, जिसके डिफरेंट फंक्शंस है। ओके, नाउ मैं अब आपको समझा रहा हूँ ग्लिसराइड। ये देखो ग्लिसराइड, ग्लिसराइड के लिए आपको Glycerol चाहिए जो ट्राइहाइड्रोक्सी प्रोपेन होता है, अल्कोहल है।
अब इससे मोनोग्लिसराइड देख लो, डाइग्लिसराइड और ट्राइग्लिसराइड मैंने आपके सामने बना दिया है। यहाँ पे एक एस्टर बॉन्ड, यहाँ पे दो एस्टर बॉन्ड और यहाँ पे तीन एस्टर बॉन्ड, यहाँ पे दो रिमेनिंग हाइड्रोक्सी ग्रुप, यहाँ पे एक रिमेनिंग हाइड्रोक्सिल ग्रुप, ये रहा बचा हुआ, और यहाँ पे एक भी नहीं बचा हुआ, ठीक है। ये क्या होगा, ग्लिसराइड, ठीक है। अब समझना, चाहे वो मोनोग्लिसराइड, चाहे वो डाई, चाहे वो triglyceride, on the basis of melting point, मैं किस बेसिस पर बात कर रहा हूं, मेल्टिंग पॉइंट। अगर मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा है, ज्यादा यानी कि उसको गलाने के लिए, उसको गलाने के लिए टेम्परेचर ज्यादा देना पड़ेगा। तो आपको क्या लगता है प्रतीक, ये Saturated Fatty Acid से बना होगा या अनसैचुरेटेड से? सैचुरेटेड से, क्योंकि उसका स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल है तब तो उसको गलाने के लिए ज्यादा टेम्परेचर देना पड़ रहा है।
सर सैचुरेटेड से।
अगर जिसका मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा, मतलब जो सैचुरेटेड है उसी को बोलते हैं फैट, उसी को बोलते हैं फैट, यानी कि घी, डालडा, ये सब फैट है। कहते हैं ना फैटी चीज मत खाओ, घी है, डालडा है, चीज है, पनीर, ओमो ढोमो डोमो जो भी खाते हो आप, हॉट डॉग, कोल्ड डॉग जो भी खाते हो, वो सब क्या है, सैचुरेटेड है। सैचुरेटेड है तो फैट है, कहते हैं फैटी चीज मत खाओ, ठीक है। लेकिन एक चीज होता है ऑयली, तो घर में क्या है कि एक ही ऑयली चीज, फैटी चीज एक ही बोल देते हैं। मम्मी पापड़ छान के लाई तेल में, वो भी बोलेंगे फैटी चीज मत खिलाओ। अरे भैया वो फैटी नहीं, वो ऑयली है, वो मस्टर्ड ऑयल में आया चक्के। हाँ घी में चक्कर लाएगी तो बोलना कि ये फैटी है। तो फैट क्या होता है, जो Saturated Fatty Acid से बना होता है उसका मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा, उसको फैट कहते हैं। और वो विंटर के समय में पक्का जमता है, जमना ही जमना है पक्का। अच्छा, जिसका मेल्टिंग पॉइंट कम होता है मतलब वो Unsaturated Fatty Acid से बना है, कम मेल्टिंग, कम टेम्परेचर पे भी वो लिक्विड रहेगा। इसका मतलब सर्दियों में भी वो लिक्विड रहेगा, तब तो मेल्टिंग पॉइंट कम है। और वो ऑयल कहलाता है, वो ऑयल कहलाता है, जैसे जिंजर ऑयल, तिल का ऑयल वगैरह, ठीक है। तो ये बातें आपकी एनसीईआरटी में है और ये नीट में न जाने कितनी बार आ गया है। सिंपल कंसेप्ट है, आपको मैंने समझाया ना, स्ट्रक्चर के स्टेबिलिटी सब याद रखना। जिसका स्ट्रक्चर स्टेबल वो क्या है, फैट। जिसका और फैट रिएक्टिव कम होता है, जिसका स्ट्रक्चर अनस्टेबल वो क्या है, ऑयल, और वो रिएक्टिव ज्यादा होता है। तो ऑयल खाने से कम खतरा है, फैट खाने से खतरा ज्यादा है। This is all about simple fatty acid में मैंने आपको एक पढ़ा दिया, वैक्स बच गया, वैक्स मैं कल करा दूंगा। इस मीटिंग का केवल एक मिनट बचा है, आ जाइए होमवर्क ले लीजिए। चलिए इसमें आप लिपिड पढ़ना शुरू करेंगे और इसमें आपको लिपिड कहाँ मिलेगा तो वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। हम्म, देखिए यहाँ से पढ़ना स्टार्ट कीजिएगा, पेज नंबर 144 पे यहाँ से पढ़ना शुरू कीजिएगा और पढ़ते पढ़ते आपको आज यहां तक पढ़ लेना, वहां तक नहीं, यहां तक, सॉरी यहां तक पढ़ लेना, ठीक है। फिर हम बात करेंगे नेक्स्ट क्लास में। चलिए कोई डाउट है प्रतीक?
No sir, no सर.
चलिए मिलता है नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय, टेक केयर।